नमस्कार दोस्तों, आज के रेट में अपन बात करेंगे Ircon international की वंस अगेन। दोस्तों आज के रेट की अगर बात की जाए तो चार परसेंट के ऊपर की गिरावट अभी फ़िलहाल देखने को मिल रही है। अभी मैं लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ग्यारह बज के नौ मिनट का टाइम होते हुए नजर आ रहा है और टू ज़ीरो नाइन के लेवल पर दोस्तों अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और मैंने कल के ही वीडियो में आपको बोला था कि इस रेंज को नीचे की ओर अभी स्टॉक ब्रेकडाउन कर सकता है और ब्रेकडाउन करते ही टू ट्वेंटी के नीचे बड़ी सेलिंग आ सकती है, ऐसा डिस्कशन अपना कल के वीडियो में हुआ था। क्यों मैंने कहा था ब्रेकडाउन कर सकता है? क्योंकि चार्ट को ध्यान से देखिए, बड़ी बाइंग आई, रिजेक्शन लिया, टू ट्वेंटी तक का फॉल आया, टू सेवनटीन टू ट्वेंटी तक का बाउंस बैक हुआ, लेकिन इस हाई को ब्रेकआउट नहीं कर पाया। सेकंड टाइम रिजेक्शन लिया था दोस्तों, और सेकंड टाइम रिजेक्शन के बाद अगेन जब इसी लेवल पर सपोर्ट लिया तो टू थर्टी तक की बाइंग आई थी। तो मैंने इसीलिए कहा था कि यहाँ से भी लोअर लो पैटर्न बन सकता है, ब्रेकडाउन देने की संभावना बनी हुई है। और चार्ट पैटर्न को अगर यहाँ पर इससे पहले भी देखा जाए तो कहाँ से बाइंग आई थी, टू फोर्टीन टू फिफ्टीन के लेवल से बाइंग आई थी, कहाँ तक की, टू सिक्सटी तक की। ब्रेकडाउन करके नया लो बनाया, अगेन बाइंग आई, लेकिन ये जो हाई है दोस्तों इसके ऊपर ब्रेकआउट नहीं कर पाया। मतलब चार्ट पैटर्न यहाँ से क्या बन रहा है, अभी लोअर लो बन रहा है। तो अगेन हो सकता है कि नीचे की ओर इस लो को भी ब्रेकडाउन कर दे, मतलब डाउन ट्रेंड की तैयारी अभी दोस्तों, चाहे वो are we N L हो, I R F C हो, Ircon international, डाउन ट्रेंड की तैयारी नज़र आ रही है, क्योंकि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा भाग चुका है। तो ये अगर लो ब्रेकडाउन हो गया तो फिर बहुत बड़ी सेलिंग, मतलब यहाँ पर कंफर्मेशन मिल जाएगा डाउन ट्रेंड का, अगर वन नाइन्टी के नीचे स्टॉक ब्रेकडाउन देता है वैसे कंडीशन में। हालांकि चार्ट पैटर्न भी उसी टाइप का बनते हुए नजर आ रहा है। तो अभी यहाँ पर फिलहाल लॉन्ग की पोजीशन अवॉइड करना बेहतर रहेगा। अगर पोजीशन बनाती भी, जैसे कि टू हंड्रेड के लेवल से छोटी मोटी बाइंग आ सकती है, वन नाइन्टी के लेवल से ज़रूर बाइंग आएगी, लेकिन लंबा अभी इंतजार नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि लोअर लो चार्ट पैटर्न बन रहा है। जंप पे एग्जिट करना ही बेहतर रहेगा, जितना भी प्रॉफिट मिलता है सपोर्ट लेवल पे उतना लेकर निकलना ही बेहतर रहेगा। वैसे बाय सेल या होल्ड की कोई सलाह नहीं, वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाएगी। धन्यवाद।